ठीक है गाइस, अब नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं, consignment. It is one of the most important topic. पिछले चार अटेम्प्ट से मैं देख रहा हूँ टेन मार्क्स का इसमें कंसिस्टेंटली सवाल आ रहा है, टेन मार्क्स का क्वेश्चन इसमें से आ ही रहा है, तो ये टॉपिक आपको करना है। काफी स्टूडेंट्स का लिबरल अप्रोच होता है कि सर कंसाइनमेंट में सिर्फ जर्नल एंट्रीज तो ये तो हमें आती है, तो भैया जी अगर आप ये समझ रहे हो कि कंसाइनमेंट में सिर्फ जर्नल एंट्रीज हम कर लेंगे तो ऐसी वाली कोई बात नहीं है। अगर आप सिर्फ जर्नल एंट्रीज के भरोसे पे एग्जाम लिखना चाह रहे हो तो इसमें आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि एग्जाम में क्या होगा, कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट ऐसी दी होगी जो आप, जिससे आप वन शॉट में पूरा आंसर नहीं लिख पाओगे। इसके लिए आपको प्रायर प्रैक्टिस होना, आपको इसकी कंसेप्ट्स की नॉलेज, कंसेप्ट्स की क्लैरिटी होनी जरूरी है। ठीक है, ये कुछ टॉपिक्स है जैसे कि कंसाइनमेंट है, जैसे कि कंसाइनमेंट है,
जैसे कि कंसाइनमेंट है, पार्टनरशिप है, कंपनी अकाउंट्स है, बाद में ये अपना एनपीए हो जाता है। ये टॉपिक्स कैसे मैंडेटरी है, इसका आपको पहले से नॉलेज होना ज़रूरी है। अगर इसका आपको पहले से नॉलेज नहीं है तो आप एग्जाम में इसका आंसर सही नहीं बना पाओगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं कंसाइनमेंट। कंसाइनमेंट मतलब क्या होता है, हम हमारे गुड्स हमारे एक एजेंट को भेजते हैं कि भैया जी हमारे बिहाफ पे आप सेल करो आपके एरिया में। जैसे कि हमें बेचना है हरियाणा में कोई गुड्स सेल करना है, हमारा हरियाणा में आउटलेट नहीं है, तो हम क्या करते हैं हरियाणा में हमारा एक एजेंट अपॉइंट करते हैं और हम उस एजेंट को हमारे गुड्स भेजते हैं और वो वहाँ पे वो गुड्स हमारे सेल करता है। तो भैया जी रिस्क किसकी है, अच्छा ये सब आगे देखेंगे रिस्क किसकी है क्या है। एक बार इसका एक ये देख लेते हैं कंसाइनमेंट मतलब है क्या। कंसाइनमेंट में दो पार्टी, एक कंसाइनर है एक कंसाइनी है। कंसाइनर गुड्स बेचता है कंसाइनी को, गुड्स कंसाइन करता है, ठीक है, और कंसाइनी पैसा जमा करके कंसाइनर को बेचता है। ये सिंपल ट्रांजैक्शन है, ठीक है, सिंपल ट्रांजैक्शन है। इसके बाद जो कंसाइनी है पीरियोडिकली हमें एक अकाउंट सेल्स भेजता है। क्या होता है अकाउंट सेल्स? देखो गुड्स किसके हमारे, हमने भेजा है कंसाइनी को। अब ये कंसाइनी ने ये गुड्स का क्या किया, पूरे बेच दिया या आधे बेचा है, आधे उसके पास स्टॉक में रखे हैं, कुछ खराब हो गए, कुछ जल गए, कुछ रिपेयर मेंटेनेंस किया है उसने, कुछ आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंस किया है, ये कंसाइनर को पता तो होना चाहिए ना। तो ये कंसाइनी पीरियोडिकली कंसाइनर को एक स्टेटमेंट भेजता है, अकाउंट सेल्स कहते हैं जिसे, जिसमें लिखा होता है कि कितना सेल हुआ है, क्या रेट में सेल हुआ है, कंसाइनी ने हमारे बिहाफ पे कुछ खर्चा किया है क्या, तो कितना खर्चा किया है, कमी कंसाइनी का कमीशन कितना बनता है, और कंसाइनी के पास अनसोल्ड स्टॉक कितना है, कंसाइनी ने कंसाइनर को एडवांस कितना दिया है, और फाइनल सेटलमेंट क्या होना बचा है, हमें कंसाइनर से लेना है या हमें उसे देना है, है ना, कुछ भी हो सकता है। तो ये सारी बातें कंसाइनी पीरियोडिकली कंसाइनर को बेचता है थ्रू अकाउंट सेल्स, ठीक है। तो आपको बेसिक ट्रांजैक्शन समझ में आया, कंसाइनर कंसाइनी को गुड्स बेचता है और कंसाइनी कंसाइनर के बिहाफ पे वो आगे सेल करता है। अच्छा, गुड्स है किसके? कंसाइनर के। ओनरशिप ट्रांसफर हो रही है क्या? नहीं। तो एक बात ध्यान रखनी है कि कंसाइनमेंट में ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हो रही है। जब तक कंसाइनी फाइनल सेल नहीं करता तब तक ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हो रही है। फाइनल सेल नहीं होता तब तक के ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हो रही है। और हमने लॉ में पढ़ा है risk goes with the ownership, तो अभी ओनरशिप किसकी है? कंसाइनर की है। तो रिस्क किसका रहेगा? रिस्क भी कंसाइनर का रहेगा, रिस्क भी कंसाइनर का है। और भैया जी हमने पढ़ा जिसका रिस्क होता है उसका प्रॉफिट होता है। तो कंसाइनी जो गुड्स सेल कर रहा है, सेल करके जो प्रॉफिट हो रहा है, मुनाफा हो रहा है, ये किसका होगा? जिसने रिस्क बेयर की थी। रिस्क किसने बेयर की है? कंसाइनर ने। तो ओनरशिप किसकी है? कंसाइनर की। रिस्क किसका है? कंसाइनर का। प्रॉफिट किसका है? कंसाइनर का। तो भैया जी ये कंसाइनी क्या बाबा जी का थुल्लू बीच में टाइम पास करने के लिए बैठा है क्या? नहीं, इसे भी क्या मिलेगा? पैसा, रोकड़ा। क्या मिलेगा? इसे कमीशन मिलेगा। इसे क्या मिलेगा? कमीशन। ये जो कंसाइनी है वो मेहनत क्यों कर रहा है? क्योंकि उसे कमीशन चाहिए, पैसा चाहिए। वो जो सर्विस दे रहा है उस सर्विस के कंसिडरेशन में वो पैसा लेगा, उस पैसे को हम कहेंगे कमीशन, उसे हम कहेंगे कमीशन। अच्छा, अब ये कमीशन भी सर तीन तरह का है, ठीक है। ये जो कमीशन है, कमीशन भी तीन तरह का है। एक है सर नॉर्मल कमीशन, ठीक है, एक है नॉर्मल कमीशन। नॉर्मल कमीशन क्या कहता है कि भैया आप हमारा गुड्स सेल करो, दो परसेंट कमीशन है। अगर आप एक लाख रुपए में सेल कर रहे हो तो एक लाख का दो परसेंट आपको कमीशन मिल जाएगा, ठीक है। एक लाख क्या हमारी इनवॉइस प्राइस है, हमने बता रखा है कि इतने रेट में आपको गुड्स हमारे सेल करना है और इतना, इतनी प्राइस पे अगर आप सेल कर देते हो तो आपको टू परसेंट का हम कमीशन देंगे। ऐसा कंसाइनर कंसाइनी को बोलता है। तो कंसाइनी को नॉर्मल कमीशन मिलता है। नेक्स्ट कंसाइनी को मिलता है डेल क्रेडियर कमीशन। नेक्स्ट मिलता है del creditor commission. Del creditor commission मतलब क्या होता है कि भैया जी ऐसा हुआ कि कंसाइनी को सेल्स बढ़ाना था, तो सेल्स बढ़ाने के लिए एक ऑप्शन है कि क्रेडिट पे सेल कर दो, है ना, उधारी पे माल बेचो। अब अगर हम उधारी पे माल बेच रहे हैं, क्रेडिट पे माल बेच रहे हैं, तो कुछ बैड डेट्स भी तो हो सकती है, है ना। ऐसे भी तो कुछ डेटर्स होंगे जो पैसा नहीं देंगे, तो वो तो हो गया बैड डेट। अगर, अगर कंसाइनी गारंटी लेता है, मतलब अगर जो बैड डेट्स हो रही है वो पूरी कंसाइनी बेयर कर रहा है, बॉन्ड बाय कंसाइनी है, अगर जो बैड डेट्स हो रही है वो बॉन्ड बाय कंसाइनी है, तो ऐसे केस में तो वो हमें एक्स्ट्रा सर्विस दे रहा है, तो एक्स्ट्रा सर्विस दे रहा है तो उसे कमीशन भी ज़्यादा देना चाहिए। तो डेल क्रेडियर कमीशन हम देंगे फाइव परसेंट से, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल है, दो परसेंट फाइव परसेंट ऐसा कुछ फिक्स नहीं है, क्वेश्चन बता रखेंगे आपको दो परसेंट है कि फाइव परसेंट है। तो डेल क्रेडियर कमीशन मतलब जो नॉर्मल कमीशन से ज़्यादा होता है, ज़्यादा क्यों होता है? क्योंकि इसमें एक एक्स्ट्रा सर्विस मिल रही है। क्या सर्विस मिल रही है? हमें सिक्योरिटी मिल रही है कि बैड डेट होगा तो बैड डेट पूरा कंसाइनी बेयर करेगा, बैड डेट की जिम्मेदारी पूरी कंसाइनी की है, कंसाइनी बैड डेट होने नहीं देगा, और अगर होता भी है तो वो लॉस कंसाइनर का नहीं कंसाइनी का होगा, ठीक है। तो ये एक्स्ट्रा, ये इसमें क्या हो रहा है, कंसाइनी रिस्क ले रहा है, तो कंसाइनी रिस्क ले रहा है तो ज़्यादा रिस्क तो ज़्यादा रिवॉर्ड, तो इसमें ज़्यादा रिटर्न लेगा, ठीक है। नेक्स्ट होता है एक ओवर राइडिंग कमीशन, एक होता है over riding commission. Over riding commission मतलब क्या होता है, जब कंसाइनर कंसाइनी को गुड्स कंसाइन करता है तो वो इसे एक इनवॉइस प्राइस बता देता है, वो एक मिनिमम सेलिंग प्राइस बता देता है। क्या बता देता है? MSP, minimum selling price बता देता है कि भैया जी इस रेट से कम में आपको नहीं बेचना है, कम से कम आपको हमारा प्रोडक्ट इतने रेट में बेचना है। मान लो कम से कम आपको हमारा प्रोडक्ट एक लाख में बेचना है, ठीक है। और अगर भैया जी कंसाइनी ने वो प्रोडक्ट एक लाख बीस हजार में बेच दिया तो हमारा तो बैठे बैठे फायदा है, हमारा तो बैठे बैठे फायदा है। लेकिन गुड्स अगर महंगे में बेचना है तो ज़्यादा एफर्ट्स लेने पड़ेंगे, तो ज़्यादा एफर्ट्स के लिए कंसाइनी को कुछ ज़्यादा रिवॉर्ड मिलेगा तभी तो वो करेगा ना। एल्स अगर वो एक लाख में बेचे तो भी उसे एक लाख पे दो परसेंट मिल रहा है, या ए, एक लाख, अ, बीस हज़ार में बेचे और एक तो भी एक लाख पे दो परसेंट मिल रहा है, तो ऐसे में वो कोई एफर्ट्स लेगा क्या? नहीं। तो ऐसे केस में हम उसे दे सकते हैं over riding commission. Over riding commission कैसा होगा, एक लाख तक का तुम बेच रहे हो तो दो परसेंट तो आपको मिलेगा ही, लेकिन जो एक्सेस आपने बीस हज़ार ऊपर का बेचा है तो उस पर आपको दो परसेंट से नहीं, उस पर आपको थ्री परसेंट से मिलेगा, ठीक है। तो वन परसेंट क्या हो गया हमारा, ओवर राइडिंग कमीशन हो गया, ठीक है। तो हमने देखा तीन तरह के कमीशन होते हैं, नॉर्मल कमीशन, डेलक्रेडियर कमीशन और ओवर राइडिंग कमीशन, ठीक है। नॉर्मल कमीशन, डेलक्रेडियर कमीशन और ओवर राइडिंग कमीशन। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन में दे रखा होगा कि कौन सा तरीके का कमीशन है, नॉर्मल है, ओवर राइडिंग है, डेलक्रेडियर है, जो भी है आपको एग्जाम्स में क्वेश्चन में दे दिया होगा। अब ये थ्योरी पढ़ लेना है, सिंपल है। जो कंसाइनर होता है, ओनर होता है तो उसे प्रिंसिपल भी कहते हैं। जो कंसाइनी होता है वो एक एजेंट है तो उसे हम एजेंट कहेंगे। ओनरशिप ट्रांसफर नहीं हो रही है, ओनरशिप आज भी कंसाइनर की है। अच्छा, अब जो कंसाइनर कंसाइनी को गुड्स कंसाइन कर रहा है तो उसके साथ वो एक प्रोफॉर्मा इनवॉइस भेजता है। क्या भेजता है? एक प्रोफॉर्मा इनवॉइस भेजता है। प्रोफॉर्मा इनवॉइस मतलब क्या होता है?
ठीक है, कंसाइनर जब कंसाइनी को गुड्स भेजता है तो उसके साथ ही साथ एक प्रोफॉर्मा इनवॉइस भेजता है। ठीक है, प्रोफॉर्मा इनवॉइस क्या होता है? ये इनवॉइस के जैसा दिखता है लेकिन ये फाइनल इनवॉइस नहीं है। लेकिन कंसाइनर ने जो गुड्स कंसाइनी को भेजा है उसका डिटेल तो पता होना चाहिए ना कंसाइनी को कि कौन सा प्रोडक्ट कितनी क्वांटिटी में आया, उसका सेल्स प्राइस कितना है, उस पर डिस्काउंट कितना दे सकता हूँ, ये सारी बातें कंसाइनी को तो पता होनी चाहिए ना। तो एक डमी इनवॉइस, एक प्रोफॉर्मा इनवॉइस कंसाइनर कंसाइनी को देता है। ठीक है, इसका पर्पस क्या होता है? इसका पर्पस होता है convey information to the consignee regarding the particulars of the goods sent. हमें जो कंसाइनर ने गुड्स भेजे हैं वो गुड्स की डिटेल, उस गुड्स की इंफॉर्मेशन हमें मिलनी चाहिए, तो इसलिए वो कंसाइनर हमें प्रोफॉर्मा इनवॉइस भेजता है। ठीक है, आगे के सारे पॉइंट्स एकदम जनरल है, आपको ये पढ़ लेना है कंसाइनमेंट और सेल्स का डिफरेंस क्या है। कंसाइनमेंट में सिर्फ पोजीशन ट्रांसफर हो रहा है, ओनरशिप आज भी कंसाइनर की है, लेकिन सेल्स में क्या हो रहा है, पोजीशन के साथ साथ में रिस्क रिस्क भी ट्रांसफर हो जा रहा है। ये सारी जनरलाइज बातें हैं। कमीशन और डिस्काउंट, कमीशन मतलब क्या होता है, मेहताना होता है। हमने जो कंसाइनी है, कंसाइनी ने कंसाइनर को कोई सर्विसेज दी है, कंसाइनी ने कंसाइनर के बिहाफ पे गुड्स को सेल किया है, तो कंसाइनी को कमीशन मिलेगा। क्या मिलेगा? कमीशन मिलेगा। और डिस्काउंट मतलब क्या होता है, वही जो नॉर्मल केस में बिग बिलियन डे का डिस्काउंट है, एमआरपी से कम में आपको मिल रहा था, उसे हम कमीशन डिस्काउंट कहेंगे। ठीक है, अब ये यहाँ से स्टार्ट होता है आपका प्रैक्टिकल। ठीक है, इस टॉपिक में से प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही बनता है जनरली, और जर्नल एंट्रीज अगर आपको समझ, अच्छा देखो क्वेश्चन क्या बनता है, क्वेश्चन यही बनता है कि आपको accounts बनाते हैं होते हैं, कंसाइनमेंट का अकाउंट बनाओ, कंसाइनी का अकाउंट बनाओ, क्लोजिंग इन्वेंट्री का वैल्यूएशन करो, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन ये अकाउंट बनाने के पहले, ये लेजर्स बनाने के पहले आपको उनकी जर्नल एंट्रीज पता होनी चाहिए। अगर आपको जर्नल एंट्रीज पता है तभी आप ये लेजर, तभी आप ये accounts बना सकते हो, एल्स आप नहीं बना सकोगे। तो सबसे पहले इसकी जर्नल एंट्रीज हम चेक कर लेंगे। Hello, yes, sound clear? सबसे पहले हम इसकी जर्नल एंट्रीज चेक कर लेंगे। Okay, one by one. When goods are consigned और डिस्पैच, जब कंसाइनर ने कंसाइनी को गुड्स भेजे हैं तो क्या एंट्री होगी। अच्छा चलो एक बात और देख लो, जो कंसाइनमेंट अकाउंट है, जो हमारा कंसाइनमेंट अकाउंट बनेगा ना, तो उसमें एक गुरु मंत्र याद रखना, एक रामबाण याद रखना कि जो भी एक्सपेंसेस इनकर हो रहे हैं, जो भी एक्सपेंसेस इनकर हो रहे हैं वो हम कंसाइनमेंट अकाउंट को डेबिट करेंगे। जो भी एक्सपेंसेस इनकर हो रहे हैं we will debit it to consignment account. ठीक है, और जो भी रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, जो भी पैसा आ रहा है, जो भी सेल से आ रहा है, वो हमारा कंसाइनमेंट अकाउंट को क्रेडिट होगा।
और जो स्टॉक बच रहा है हमारा closing stock, stock lying with the consignee, ये भी क्या होगा, कंसाइनमेंट अकाउंट को क्रेडिट होगा। तो ये कुछ हमारे trading account, profit and loss account से मिलता जुलता है। अब अगर हमें क्रेडिट बैलेंस आ रहा है, मतलब क्रेडिट साइड ज़्यादा है तो हमें पी फॉर प्रॉफिट होगा, और अगर डेबिट साइड ज़्यादा है तो हमें एल फॉर लॉस होगा। ठीक है, सिंपल है। जो भी खर्चे है कंसाइनमेंट को डेबिट करना है, जो भी इनकम है कंसाइनमेंट को क्रेडिट करना है, और जो हमारा लास्ट में क्लोजिंग स्टॉक कंसाइनी के पास पड़ा रहता है उसे भी कंसाइनमेंट अकाउंट को क्रेडिट करना है। अगर क्रेडिट बैलेंस आ रहा है मतलब क्रेडिट साइड ज़्यादा है तो हमारा प्रॉफिट होगा, अगर डेबिट साइड ज़्यादा है तो हमारा लॉस होगा। ओके, सिंपल है। अब कंसाइनर ने कंसाइनी को गुड्स भेजा है, गुड्स डिस्पैच्ड, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा, हमने परचेज किया है, ऐसा ही हो गया, मतलब एक्सपेंस हो रहा है ये हमारा। तो क्या करेंगे इसको, कंसाइनमेंट अकाउंट डेबिट, ठीक है, consignment account debit to goods sent on consignment. ठीक है, हमने गुड्स भेजे तो हम क्या करेंगे, consignment account debit to goods sent on consignment. बाद में expenses incurred by consignor, when consignor incurs some expenses relating to consignment. जैसे कि हमने ट्रांसपोर्टेशन, जैसे कि हमारा वेयर हाउस है मुंबई में, मुंबई में वेयर हाउस है, मुंबई से हमने रायपुर गुड्स कंसाइन किए हैं, ठीक है, रायपुर तक हमने गुड्स भेजे हैं, तो हमें ट्रांसपोर्टेशन का फ्रेट लग रहा है, है ना, तो ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा, कैरिएज, बाद में इंश्योरेंस निकाला होगा, ट्रांजिट इंश्योरेंस, तो ये सारा खर्चा हमने बेयर किया है। तो खर्चे को हम क्या करते हैं, कंसाइनमेंट को डेबिट करते हैं। तो consignment account debit, consignment account debit to cash में किया होगा, बैंक में किया होगा तो वैसा, या स-, अगर क्रेडिट पे किया होगा तो टू सप्लायर अकाउंट। ओके, तो consignment account debit to cash bank. Okay, when the, uh, when advances is received from the consignee, ऐसा हो सकता है कि कंसाइनी भैया ने हमें कुछ, भैया कंसाइनी ने हमें कुछ एडवांस पेमेंट किया है, तो लक्ष्मी जी आ रही है, तो क्या करेंगे, बैंक अकाउंट डेबिट, है ना, bank account debit to consignee's personal account. Consignee का नाम लिख देंगे, चिंटू अकाउंट, मोन्टू अकाउंट, जो भी हमारा कंसाइनी है उनका नाम लिख देंगे। कैश आ रही है तो cash account debit to consignee account. और समय समय पे हमें अकाउंट सेल्स भेज रहा है हमारा कंसाइनी, ठीक है, तो उसका हमको रिकॉर्ड करना है। अकाउंट सेल्स में क्या भेजेगा कि उसने सेल्स कितना किया है, एक्सपेंस क्या इनकर्ड किया है और कितना स्टॉक उसके पास रखा है, ये सारी डिटेल हमें वो अकाउंट सेल्स के जरिए भेजेगा, ठीक है। तो मान लो उसने सेल्स का डिटेल भेजा है कि इतना सेल्स हुआ है, तो सेल्स हुआ है मतलब हमारा रेवेन्यू आ रहा है, तो कंसाइनमेंट अकाउंट हमारा क्रेडिट हो जाना चाहिए। हमारा क्या होना चाहिए, कंसाइनमेंट अकाउंट क्रेडिट होना चाहिए, तो टू कंसाइनमेंट अकाउंट आ गया हमारा। नॉर्मल सेल्स में हम क्या एंट्री पास करते हैं, debtors account debit टू सेल्स। तो हमारा सेल्स हुआ तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, कंसाइनमेंट अकाउंट को क्रेडिट कर रहे हैं। अब पैसा किससे लेना है हमको, डेटर से लेना है। यहाँ पे हमें किससे लेना है, यहाँ हमें कंसाइनी से लेना है। तो यहाँ हम क्या कर देते हैं, consignee's personal account debit to consignment account. देखो बेसिक एंट्रीज याद रखना, उसको हम कंसाइनमेंट में मॉडिफाई कर देंगे। नॉर्मल एंट्री क्या होती है सेल्स की, debtors account debit to sales. यहाँ हमने सेल्स अकाउंट बनाया है क्या, अभी तक नहीं, हमने क्या बनाया है, कंसाइनमेंट अकाउंट। तो क्रेडिट तो होगा कंसाइनमेंट अकाउंट। अब हमें पैसे किससे लेने हैं, फाइनल कस्टमर को हम पहचानते हैं क्या, नहीं, हम तो सिर्फ कंसाइनी को पहचानते हैं, कंसाइनी हमें पैसा देगा, तो consignee account debit to consignment account, ठीक है। अब मान लो हमने कंसाइनर ने कंसाइनी को कोई गुड्स भेजे हैं और कंसाइनी ने कोई एक्सपेंस इनकर्ड किया है, ठीक है, एक्सपेंस इनकर्ड किया है, लेकिन एक्सपेंस किसके गुड्स पे इनकर्ड किया है, ओनरशिप तो हमारी है, तो एक्सपेंस किसके होने चाहिए, वो हमारे होने चाहिए। इनकर किसने किया है, कंसाइनी ने किया है, है ना। तो इसका मतलब हम कंसाइनी को पैसा देंगे, है ना, हम कंसाइनी को पैसा देने वाले हैं। तो कंसाइनी क्या है, पर्सनल अकाउंट है, तो क्या करते हैं उसको क्रेडिट द गिवर, कंसाइनी ने पे किया है तो कंसाइनी को हमने क्रेडिट कर दिया है। और है क्या, वो हमारा खर्चा है। हमने क्या पहले ही बोला था, जो भी खर्चे होते हैं कंसाइनमेंट अकाउंट को डेबिट करना है, तो consignment account debit to consignee's personal account, consign consignment account debit to consignee's personal account, ठीक है। बाद में क्या हो रहा है, कैश मिल रहा है हमें, कंसाइनी से हमें कैश मिल रहा है या चेक मिल रहा है या बिल्स रिसीवेबल मिल रहा है, तो डेबिट व्हाट कम्स इन, हमको कैश मिल रहा है तो कैश अकाउंट डेबिट, बैंक में चेक मिल रहा है तो bank account debit, bills receivable मिल रहा है तो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, ठीक है। कौन दे रहा है, कंसाइनी दे रहा है, क्रेडिट द गिवर, तो कंसाइनी अकाउंट क्रेडिट, ठीक है। Cash account debit to consignee account credit, okay. Simple जा रहा है, रिलैक्स, एकदम मस्त जा रहा है। इसके पहले आपने कंसाइनमेंट इस तरह से कभी नहीं पढ़ा था, कंसाइनमेंट एकदम कॉम्प्लिकेटेड तरीके से आपने पढ़ा होगा। आज आपके कंसाइनमेंट के जितने भी डाउट्स हैं सारे क्लियर होने वाले हैं, ओके। बैड डेट हो जाता है, ठीक है। हम कंसाइनर ने कंसाइनी को भेजा और कंसाइनी ने जब आगे सेल किया तो आगे जिसे सेल किया उसने पैसा नहीं दिया, बैड डेट हो गया, बैड डेट हो गया। अब बैड डेट हो गया तो दो पॉसिबल बातें, एक तो नॉर्मल कमीशन का एग्रीमेंट हुआ था या डेल क्रेडियर का एग्रीमेंट हुआ था, ठीक है। अगर डेल क्रेडियर का एग्रीमेंट हुआ था, अगर डेल क्रेडियर का एग्रीमेंट हुआ था तो इसका मतलब क्या है, जो लॉस है वो कंसाइनी ही बेयर करने वाला है, तो इसका मतलब कंसाइनर को बैड डेट से कुछ लेना देना है क्या, नहीं।
जो भी बैड डेट हो रही है वो कौन बेयर करने वाला है? कंसाइनी। कंसाइनर को तो बाबा जी का थुल्लू, कुछ फर्क ही नहीं पड़ता। तो अगर डेल क्रेडियर कमीशन है तो हमारे बुक्स में नो एंट्री है ना, हमारे बुक्स में कुछ भी एंट्री नहीं होगी, ये हम कंसाइनर की बुक्स में पढ़ रहे हैं। लेकिन नॉर्मल कमीशन है तो बैड डेट हो रहा है, मतलब ये हमारा लॉस हो रहा है, खर्चा हो रहा है। लॉस खर्चा कहाँ बोला हमने? कंसाइनमेंट को डेबिट करेंगे, तो consignment account debit to consignee's account, consignment account debit to consignee account. Okay, for the goods taken over by the consignee, ऐसा हुआ है कि गुड्स कंसाइनी ने खुद ने रख लिए, तो consignment, uh, sorry consignee account debit to consignment account. कुछ गुड्स कंसाइनी ने पर्सनल यूज के लिए रख लिए है, तो consign debit the receiver, consignee क्या है? पर्सनल अकाउंट है, consignee account debit to consignment account. Simple जा रहा है, yes. For unsold consignment stock, in case some of the goods sent to the consignment are still unsold at the time of preparing final accounts. मान लो थर्टी फर्स्ट मार्च आ गया है, तो, अ, थर्टी फर्स्ट मार्च को भी कुछ ऐसे गुड्स है जो कंसाइनी के गोडाउन में ही रखे, अभी तक सेल नहीं हुए। ओनरशिप किसकी है? हमारी है, तो हमारे बुक्स में ही तो ये स्टॉक आना चाहिए। तो हम क्या करेंगे? Consignment stock account debit to consignment account. जब भेजा था गुड्स, जब हमने गुड्स सेंड किया तो क्या किया था? कंसाइनमेंट अकाउंट को डेबिट किया था। अब गुड्स हम हमारे पास ही है, मतलब कंसाइनी के पास है, हमारे स्टॉक में आना चाहिए, तो क्या करेंगे? Consignment stock account debit to consignment account, consignment stock account debit to consignment account. For commission payable, हमें जो कमीशन पे करना है, कमीशन हमारे लिए क्या है? एक्सपेंस है, तो हमने बोला जो भी एक्सपेंस होते हैं कंसाइनमेंट अकाउंट को डेबिट करना है, तो कंसाइनमेंट अकाउंट डेबिट, ठीक है। किसको पे करना है? कंसाइनी को, तो to consignee account, to consignee account, ठीक है। सिंपल जा रहा है एकदम, जर्नल एंट्रीज अच्छे से समझ में आ गई, सिंपल जा रहा है, ठीक है। अब इस पे हम एक इलस्ट्रेशन सॉल्व करके देखेंगे। इलस्ट्रेशन वन मॉड्यूल का है, सिंपल है, बेसिक इलस्ट्रेशन है। X sent on first July 2016 to Y goods costing पचास हजार, ठीक है। हमने गुड्स भेजे हैं पचास हजार के, तो क्या करेंगे? Consignment account debit to goods sent on consignment पचास हजार, ठीक है। हमने हजार रुपए का पैकिंग का खर्चा किया है, तो ये भी क्या होगा? Consignment account debit to bank account, है ना। जो भी खर्चे कर रहे हैं कंसाइनमेंट को डेबिट करो। On third July Y receive the goods and sent his acceptance to X for thirty thousand payable at three months.
वाई को गुड्स कब मिले? 3 जुलाई को मिले। जिस दिन गुड्स मिले उसने 30,000 का बिल एक्सेप्ट किया, मतलब हमारे लिए क्या हो गया? बिल्स रिसीवेबल हो गया। तो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट किसने दिया? वाई ने दी क्या? 30,000 का, ठीक है। और इसका पीरियड कितना है? अ, 3 मंथ्स है। कितना? अगस्त, सितंबर, <coughs> अक्टूबर, अक्टूबर और 3 ग्रेस डेज ऐड करके 6 10। तो हम ऐसा समझेंगे 6 <coughs> मैच्योरिटी पे बिल ऑनर हो गया, तो bank account debit to bills receivable, normal entry करना है, bank account debit to bills receivable, ठीक है। मान लो अगर इस बिल को हम डिस्काउंट करते थे तो नॉर्मल बिल्स ऑफ एक्सचेंज में जो हम एंट्री किए थे वही एंट्री हम यहाँ पास कर देंगे डिस्काउंटिंग वगैरह की, या एंडोर्स किए थे तो जो भी एंट्री है अकॉर्डिंगली बिल्स ऑफ एक्सचेंज वाली एंट्री हम कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोलता है, Y spend 2000 on freight and cartage, 500 on godown rent and 300 on insurance. Y मतलब कौन? कंसाइनी। कंसाइनी ने जो खर्चा किया है वो कहाँ डालेंगे हम? कंसाइनमेंट अकाउंट को डालेंगे। <coughs> वो कहाँ डालेंगे हम? कंसाइनमेंट अकाउंट को डालेंगे। तो consignment account debit to Y, consignment account debit to Y, ठीक है। देखो उसके पहले हमें अकाउंट, हाँ, 31 दिसंबर को उसने अकाउंट सेल बेचा है। अकाउंट सेल में क्या बोलता है, 4/5 of the goods have been sold for 55,000, 55,000 को उसने गुड्स बेच दिया है। गुड्स बेचा है मतलब हमारा इनकम हो रहा है, तो ये क्या करेंगे कि कंसाइनमेंट को क्रेडिट करेंगे। तो <coughs> कंसाइनमेंट अकाउंट क्रेडिट कितने से? 55,000। किसने बेचा है? वाई ने बेचा है, तो Y account debit to consignment account, Y account debit to consignment account. Y is entitled to a commission of 10%. One of the customer turned insolvent and could not pay 600 रुपया, ठीक है। 10% कमीशन देना है और 600 रुपये का बैड डेट है, 600 रुपये का बैड डेट है, तो बैड डेट हो गया मतलब लॉस हुआ है, तो क्या एंट्री होना चाहिए? Consignment account debit to Y. तो ये हमने यहाँ पे ही ले लिया, जो भी खर्चा वाई ने किया है वो हमने यहीं ले लिया, ठीक है। ये 600 का जो बैड डेट है वो भी रिकॉर्ड कर लिया है। अब जो कमीशन मिलना चाहिए है, सेल कितना किया है भैया जी कंसाइनी ने? 55,000 का। कमीशन कितना बनता है? 10%। 55,000 का 10% मतलब 5,500। कंसाइन, और हमारे लिए कंसाइनर के लिए ये क्या है? खर्चा है। तो consignment account debit to Y account, I repeat consignment account debit, क्यों? क्योंकि हमारा खर्चा है, किससे मिलना है? वाई को मिलना है, तो टू वाई अकाउंट, ठीक है। <coughs> अब <coughs> ठीक है, जब हमको वाई ने अकाउंट सेल भेजा था <coughs> तो जो भी बैलेंस था हमने उसी दिन सेटल कर दिया। अब बैलेंस सेटलमेंट कैसे होगा, देखो <coughs> वाई का अकाउंट क्लोज करके देखो, वाई को पहले हमने कितना क्रेडिट किया, तीस हजार से क्रेडिट किया है, है ना, तो वाई को तीस हजार से क्रेडिट किया है। बाद में और क्या, वाई को पचपन हजार से डेबिट किया है। <coughs> फिर बाद में वाई को चौंतीस सौ से क्रेडिट किया है। बाद में वाई को फिफ्टी फाइव हंड्रेड से क्रेडिट किया है। ठीक है, तो बैलेंस कितना बच रहा है, सोलह हजार एक सौ। कितना है, सोलह हजार एक सौ। सोलह हजार एक सौ हमें वाई से लेना है, तो bank account debit to Y सोलह हजार एक सौ। इसको एस्ट्रिक करके करना है हमको बैलेंसिंग फिगर। ठीक है, ऐसा लिख देना है। एग्जाम के टाइम जब आप रिवीजन करोगे तब आपको याद आना चाहिए। तो इसे हम कहेंगे बैलेंसिंग फिगर। <coughs> क्या कहेंगे, balancing figure. For the goods that may have, uh, remain unsold. अच्छा, अब कुछ अनसोल्ड रह गया होगा हमारा गुड्स, कुछ गुड्स अनसोल्ड रह गया होगा, फोर फिफ्टी सेल हुआ था, है ना, फोर फिफ्टी सेल हुआ था तो कुछ अनसोल्ड रहा होगा, तो उसकी एंट्री क्या करना है, for the goods that may remain unsold debit the consignment account and credit, debit the consignment stock account and credit the consignment account. हमने देखा ना, कंसाइनमेंट जो भी खर्चा है कंसाइनमेंट को डेबिट करना है, जो भी रेवेन्यू है कंसाइनमेंट को क्रेडिट करना है, और जो भी क्लोजिंग स्टॉक है वो भी कंसाइनमेंट को क्रेडिट करना है। तो consignment stock account debit to consignment account credit. ठीक है, <coughs> अब लेकिन जो क्लोजिंग स्टॉक है उसका वैल्यू कितना है, वैल्यूएशन कितना है। देखो हमने कंसाइन कितना किया था, कंसाइनमेंट को डेबिट कितना किया था शुरू में, पचास हजार भेजा था, उसमें से फोर फिफ्थ सेल हो गया, मतलब वन टेंथ बचा है। तो पचास हजार का one tenth, sorry, one fifth, one fifth, पचास हजार का वन फिफ्थ कितना आ रहा है, दस हजार। ठीक है, कितना आ रहा है, दस हजार। तो जो कंसाइनमेंट पे भेजा था उसका वन फिफ्थ। बाद में, अ, कंसाइनर ने कुछ खर्चे किए थे, कंसाइनर ने कुछ खर्चे किए थे, कितने, एक हजार। ये कितने टोटल के खर्चे हैं, और बचा कितना है हमारे पास, वन फिफ्थ। तो एक हजार का वन फिफ्थ मतलब कितना आएगा भैया जी, दो सौ। ठीक है, ठीक उसी तरह कंसाइनी ने भी कुछ खर्चे किए थे, कंसाइनी ने उसके गोडाउन तक पहुँचने का <coughs> जो भी खर्चा है, कंसाइनी ने भी कुछ खर्चा किया है। ठीक है, फ्रेट दिया है कंसाइनी ने दो हजार, तो वो दो हजार का भी वन फिफ्थ ले लेंगे हम, चार सौ। ठीक है, <coughs> देखो क्लोजिंग स्टॉक में दो बातें हैं, नॉन सेलिंग एक्सपेंसेस, देखो क्लोजिंग स्टॉक निकालना है ना, तो क्लोजिंग स्टॉक निकालने के लिए हम नॉन सेलिंग एक्सपेंसेस ऐड करते हैं। क्या ऐड करते हैं? नॉन सेलिंग एक्सपेंसेस किसके किसके? कंसाइनर के और कंसाइनी के, ठीक है, दोनों के, कंसाइनर एंड कंसाइनी दोनों के हम नॉन सेलिंग एक्सपेंसेस ऐड करते हैं। तो कंसाइनी का नॉन सेलिंग एक्सपेंस कितना किया है उसने? फ्रेट का 2000, तो 2000 का 1/5 400, तो ये आ गया हमारे क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू, ठीक है, 10,600 हमारे क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू आ गया है। बाद में inventories on consignment account is an asset, it will be shown in the balance sheet. जाहिर सी बात है हमारी असेट है तो हम बैलेंस शीट में करंट असेट में दिखाएंगे। Okay, at this stage the consignment account will reveal the profit और loss. See the account given below. The profit or loss will be transferred to the profit and loss account on the consignor by debit to the consignment account. ठीक है, अब जो भी हो रहा है प्रॉफिट या लॉस हो रहा है, अब ये कैसे कैलकुलेट होगा? कंसाइनमेंट अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस निकालो। यहाँ पे 50,000 से डेबिट किया, बाद में 1,000 से डेबिट किया, तो ऐसा क्लोजिंग बैलेंस जब आप निकालोगे तो क्लोजिंग बैलेंस आएगा आपका 5,700, 5,700 का प्रॉफिट हो रहा है, <coughs> मतलब कंसाइनमेंट अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस आ रहा है। तो क्या कर देंगे? Consignment account debit to profit and loss account, ठीक है, consignment account debit to profit and loss account. अब लास्ट में ये सब तो हमने क्या किया है, कंसाइनमेंट अकाउंट के थ्रू रूट किया है। अब हमारे ट्रेडिंग अकाउंट में भी तो फिगर जानी चाहिए, तो ये जो कंसाइनमेंट की एंट्री है ये अमाउंट हम क्या करते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं। कैसे? Goods sent on consignment account debit to trading account. वो जो पहले अकाउंट खोला था हमने, ये अकाउंट देखो, सारे अकाउंट्स क्लोज होने चाहिए, ये अकाउंट क्लोज हो गया, जो भी प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ प्रॉफिट एंड लॉस में चले गया। ये अकाउंट तो अभी भी ओपन है क्रेडिट बैलेंस, तो ये बैलेंस हम ट्रांसफर कर देंगे ट्रेडिंग अकाउंट में। तो क्या हो जाएगा, goods sent on consignment account debit to trading account, goods sent on consignment account debit to trading account, ठीक है। तो इस तरह से हमारा कंसाइनमेंट का वन ऑफ द सिंपल, मतलब एक बेसिक प्रॉब्लम क्लियर हुआ, जिसमें हमने बहुत सारे, अ, ट्रांजैक्शंस थे, <coughs> बेसिक जो एडजस्टमेंट्स होती है <coughs> वो सारी हमने कवर की है इसमें, ठीक है। यही जर्नल एंट्रीज को अगर आप लेजर में पोस्ट कर दो तो आपको आपके लेजर अकाउंट सारे बन के रेडी हो जाएंगे, ठीक है। इन्हीं जर्नल एंट्रीज को आप पोस्ट कर दो तो आपके लेजर अकाउंट्स बन के रेडी हो जाएंगे। <coughs> ओके, अब देखते हैं वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज। अब कंसाइनी के पास जो हमारा गुड्स पड़ा है, क्लोजिंग स्टॉक रखा है, उसका वैल्यूएशन कैसे करना है। तो वैल्यूएशन का वही जो बेसिक मंत्र हमने इन्वेंट्रीज वाले टॉपिक में पढ़ा था वही रहेगा, कॉस्ट और NRV whichever is lower, cost और एनआरवी व्हिचएवर इज लोअर, ठीक है। ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है, इसे पढ़ लेंगे एक बार। <coughs> The principle is that should be cost और NRV whichever is lower, पता है हमें। In the case of consignment, cost means not only the cost of good as such to the consignor, but also the expenses incurred to incurred till the goods reach the premises of the consignee. ठीक है, such expenses includes packaging, freight, cartage, insurance in transit, octroi, import duty, etc. But expenses incurred after the goods have reached the consignee's godown, uh, such as rent, insurance of godown, delivery charges, salesman salaries are not treated as a part of purchase for valuing the inventories on the hand. On the hand, on the hand, ding ding. ठीक है, देखो यहाँ जब हमने कंसाइनी के एक्सपेंसेस रिकॉर्ड किए, वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग इन्वेंट्री देखो कहाँ है अपना ये इन्वेंट्री, तो हमने कंसाइनी के जो एक्सपेंस थे वो हमने उसका 1/5 लिया है। अब कंसाइनी ने तो खर्चा 2000 का किया है, 500 का किया है, 300 का किया है। देखो क्वेश्चन में जाते हैं, कंसाइनी ने खर्चा 2000 का फ्रेट पे किया है, 500 का गोडाउन पे किया है, 300 का इंश्योरेंस पे किया है। <coughs> लेकिन वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्रीज में क्या बोलता है कि सिर्फ वही खर्चे लेने हैं जो गुड्स को कंसाइनी के गोडाउन तक लाने तक के लग रहा है, मतलब फ्रेट या ट्रांजिट इंश्योरेंस लग रहा है या पैकेजिंग वगैरह लग रहा है, यहाँ तक का सिर्फ वही ऐड करना है। मतलब क्या, हमें क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यूएशन कैसे निकालेंगे, क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन निकालना है तो नॉर्मली क्या होता है, कॉस्ट है ना, कॉस्ट आता है क्लोजिंग स्टॉक में। <coughs> देखो क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन निकालना है तो कॉस्ट और एनआरवी है ना, दो चीजें निकालना है। कॉस्ट हमको रेडीली अवेलेबल रहती है, लेकिन कंसाइनमेंट के केस में cost plus non selling expenses, non selling expenses of a consignor. Consignor ने कुछ नॉन सेलिंग एक्सपेंसेस किए होंगे, जैसे कि पैकेजिंग किया होगा, ट्रांसपोर्टेशन किया होगा, ट्रांजिट का इंश्योरेंस निकाला होगा वो, या कंसाइनी ने कुछ नॉन सेलिंग एक्सपेंसेस किए होंगे, मतलब कंसाइनी के गोडाउन में आने के पहले के जो भी खर्चे, अगर ऐसा हो सकता है कि फ्रेट कंसाइनी ने भरा है, पैकेजिंग का खर्चा कंसाइनी ने भरा है, लोडिंग अनलोडिंग कंसाइनी ने भरा है, तो वो ये सारी बातें ऐड होगी और यहाँ पे हमें हमारा क्लोजिंग स्टॉक मिलेगा, यहाँ हमें हमारा क्लोजिंग स्टॉक मिलेगा। ठीक है, तो वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री सिंपल है, ध्यान रखना है कंसाइनी के गोडाउन तक के जो भी खर्चे हैं वही हमें ऐड करना है क्लोजिंग स्टॉक में। कंसाइनी के गोडाउन में आने के बाद के जो खर्चे हैं वो हम क्लोजिंग स्टॉक में नहीं लेंगे, it won't be added in the closing stock. ठीक है, अब <clears throat> मान लो जो गुड्स है उसको हमने जो इनवॉइस किया है वो अबव कॉस्ट किया है, अबव कॉस्ट, उस पर हमने हमारा प्रॉफिट जोड़ के कंसाइनी को इनवॉइस भेजा है, प्रोफॉर्मा इनवॉइस। यहाँ जो किया है हमने, मान लो हमने जो पचास हजार पे गुड्स कॉस्टिंग, गुड्स कॉस्टिंग पचास हजार, गुड्स की वैल्यू कितनी थी पचास हजार, और पचास हजार पे ही हमने कंसाइनी को भेजा था। लेकिन मान लो हम इस पे हमारा बीस परसेंट प्रॉफिट यानी दस हजार का प्रॉफिट जोड़ के कंसाइनी को बेचते हैं, तो हमारी एंट्रीज में क्या फर्क होगा। <coughs> कंसाइनमेंट अकाउंट जहां हमने पचास हजार पे क्रेडिट डेबिट किया था, यहाँ साठ हजार पे करेंगे, ठीक है, to goods sent on consignment. ये एंट्री सेम है, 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 ये एंट्री सेम है। लास्ट में जो क्लोजिंग इन्वेंट्री का वैल्यूएशन कर रहे हैं, तो क्लोजिंग इन्वेंट्री का वैल्यूएशन बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां पे हमने पचास हजार का वन फिफ्थ लिया था, यहाँ हम साठ हजार का वन फिफ्थ ले रहे हैं, साठ हजार का वन फिफ्थ ले रहे हैं, तो इस वजह से हमारा क्लोजिंग इन्वेंट्री बढ़ गया है बारह हजार छः सौ, मतलब दस हजार का वन फिफ्थ, मतलब दो हजार से हमारा क्लोजिंग इन्वेंट्री बढ़ गया है। पिछले इसमें हमारा क्लोजिंग इन्वेंट्री आया था भैया जी दस हजार छः सौ, कितना आया था देखो दस हजार छः सौ हमारा क्लोजिंग इन्वेंट्री आया था। यहाँ क्या होगा, जो प्रॉफिट मार्कअप किया हमने दस हजार से, वो भी हमारा क्लोजिंग इन्वेंट्री में बढ़ जाएगा, इसलिए हमारा क्लोजिंग इन्वेंट्री का वैल्यू आ रहा है बारह हजार छः सौ, ठीक है। लेकिन <clears throat> एक्चुअल में जब आप कंसाइनमेंट अकाउंट क्लोज करोगे तो कंसाइनमेंट अकाउंट क्लोज करने के बाद में जो प्रॉफिट पाँच हजार सात सौ था वो पहली मेथड में भी उतना ही आएगा, इस मेथड में भी उतना ही आएगा। क्यों? क्योंकि देखो इसमें कंसाइनमेंट एडिशनल एंट्रीज ये दो और लगेंगी। Consignment goods sent on consignment to consignment account, दस हजार का जो प्रॉफिट हमारा रखा हुआ था वो हमने यहाँ रिवर्स किया, और जो स्टॉक में जो हमारा दो हजार का प्रॉफिट है, स्टॉक में जो दो हजार का प्रॉफिट है हमने वो यहाँ रिवर्स किया। तो इसके वजह से हमारा जो प्रॉफिट है वो एक्चुअल को, कोई भी मेथड फॉलो करो हमारा प्रॉफिट पाँच हज़ार सात सौ ही आने वाला है। कोई भी मेथड फॉलो करो हमारा प्रॉफिट पाँच हज़ार सात सौ सेम ही आएगा, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट कंसेप्ट देखते हैं, नॉर्मल लॉस। नॉर्मल लॉस मतलब क्या होता है, जैसे कि आपने कई बार देखा होगा कोई ट्रक जा रहा है, कोई <clears throat> वाटर टैंक जा रहा है, वाटर टैंक जा रहा है, तो वाटर टैंक में से एक एक बूंद एक एक बूंद पानी गिरता है, ठीक है, वो आपको नॉर्मली दिखता है। तो ये क्या है, ये है हमारा नॉर्मल लॉस, इसे हम कहेंगे नॉर्मल लॉस। तो फिर एबनॉर्मल लॉस क्या हो गया, ट्रक जा रहा है हमारा और पूरा पानी का कंटेनर ही पलट गया, पानी के कंटेनर का एक्सीडेंट हो गया या फायर हो गया या वो गिर गया, तो ये क्या हो जाएगा हमारा एबनॉर्मल लॉस। दो तरह के लॉस होते हैं, एक नॉर्मल लॉस होता है, एक एबनॉर्मल लॉस होता है।
ये जो नॉर्मल लॉस है, एबनॉर्मल लॉस है, ये आपको सीए इंटर में कॉस्टिंग नाम का एक सब्जेक्ट है, उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में देखने मिलेगा कि नॉर्मल लॉस का क्या ट्रीटमेंट करना है और एबनॉर्मल लॉस का क्या ट्रीटमेंट करना है। <coughs> तो एक बार अभी कंसाइनमेंट में हमारे सिलेबस के हिसाब से बता देता हूँ नॉर्मल लॉस का क्या ट्रीटमेंट होता है। नॉर्मल लॉस को अच्छे यूनिट्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं, नॉर्मल लॉस को हम अच्छे यूनिट्स की कॉस्ट में एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जैसे कि मान लो हमने दस हज़ार किलो एप्पल्स कंसाइन किए थे जिसकी कॉस्ट थी तीस रुपया, ठीक है, प्लस चालीस हज़ार का फ्रेट लगा था। It is concluded that a loss of fifteen percent is unavoidable. पंद्रह हज़ार, पंद्रह परसेंट का लॉस अनअवॉइडेबल है, मतलब ये क्या है, नॉर्मल लॉस है। तो कॉस्ट पर केजी, तो इसका मतलब क्या हुआ, हमने भेजा कितना है, दस हज़ार किलो एप्पल भेजा है, इसमें से पंद्रह परसेंट मतलब पंद्रह सौ का नॉर्मल लॉस होने ही वाला है। तो हमारे हाथ में कितना, आठ हज़ार पाँच सौ के जी एप्पल ही आने वाले हैं, ठीक है। लेकिन हमारी कॉस्ट कितनी लगी है, दस हज़ार at the rate of thirty, ठीक है, तीन लाख के एप्पल हो गए, चालीस हज़ार का फ्रेट लगा, तो हमारा टोटल खर्चा कितना है, तीन लाख चालीस हज़ार। ये तीन लाख चालीस हज़ार है कितने, दस हज़ार एप्पल्स के है, लेकिन पंद्रह सौ का हमारा क्या है, नॉर्मल लॉस होने वाला है, इस वजह से सिर्फ आठ हज़ार पाँच सौ एप्पल्स हमारे अच्छे रहने वाले। तो हम क्या करेंगे, जो तीन लाख चालीस हज़ार है ये हम ऐसा अज्यूम करेंगे कि ये जो अच्छे यूनिट्स है नॉर्मल लॉस काटने के बाद उनका खर्चा है, तो तीन लाख चालीस हज़ार डिवाइड बाय आठ हज़ार पाँच सौ, मतलब हम क्या करेंगे, हमारे पर केजी एप्पल का कॉस्ट आ जाएगा, पर केजी का कॉस्ट आ जाएगा फोर्टी रुपीज़, ठीक है, three lakh forty thousand divided by eight thousand five hundred, forty rupees. तो नॉर्मल लॉस का ट्रीटमेंट क्या होता है, <clears throat> नॉर्मल लॉस को अच्छे यूनिट्स, अच्छे यूनिट्स कौन से, ये नॉर्मल लॉस को अच्छे यूनिट्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं, खुद की कॉस्ट में एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है, ये था नॉर्मल लॉस। अब मान लो एबनॉर्मल लॉस, पूरा ट्रक का ट्रक पलट गया, तो फिर क्या करेंगे, उसमें दो बातें आएगी, एक तो इंश्योरेंस कवर निकाला हुआ था या इंश्योरेंस नहीं निकाला हुआ था। इंश्योरेंस निकाला हुआ था तो हमें कितना मिलेगा, क्या मिलेगा वो देखेंगे। चलो अच्छा, एबनॉर्मल लॉस में भी दो बातें और देख लेते कि भैया जी हमने एक ट्रक माल भेजा था, मतलब दस हजार एप्पल भेजे थे और पूरी की पूरी ट्रक उड़ गई, पूरी की पूरी ट्रक जल के बर्बाद हो गई। तो ये केस में हमारा फायदा है as a student, abnormal loss का कुछ होगा ही नहीं, मतलब पूरा लॉस बुक हो जाएगा, क्लोजिंग स्टॉक में एबनॉर्मल लॉस का कुछ भी एडजस्टमेंट नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन अगर सिर्फ पार्शियल लॉस होता है, सिर्फ आधा, थोड़े एप्पल्स बर्बाद होते हैं, तो ऐसे केस में हमें एबनॉर्मल लॉस निकालना पड़ेगा और क्लोजिंग स्टॉक में एडजस्ट वगैरह करना पड़ेगा, तो वो भूल जाओ। अभी देखते हैं एबनॉर्मल लॉस का ट्रीटमेंट क्या करेंगे। <clears throat> मान लो हमने एक हज़ार सेविंग मशीन भेजी थी, ढाई हज़ार की एक मशीन थी, <clears throat> हमने एक हज़ार मशीन सेंड किए कंसाइनी को और एक मशीन की कीमत है ढाई हज़ार।
दस हज़ार हमने स्पेंड किए फ्रेट पे, ठीक है। ट्वेंटी मशीन्स डैमेज हो गई थी beyond repair, the amount of loss will be ढाई हज़ार की एक मशीन है, बीस रुपया, बीस मशीन खराब हुई है तो पचास हज़ार की तो सीधी सीधी मशीन खराब हो गई है, ठीक है। और फ्रेट कितना लगा है, दस हज़ार का। दस हज़ार का फ्रेट कितनी मशीन के लिए लगा है, एक हज़ार मशीन के लिए लगा है। मशीन खराब कितनी हुई है, बीस, तो इसका मतलब दो सौ रुपया और, तो हमारा एबनॉर्मल लॉस कितना हुआ है, पचास हज़ार दो सौ। हमारा एबनॉर्मल लॉस कितना रुपयों का हो गया है, पचास हज़ार दो सौ का, ठीक है। This amount should be credited to the consignment account and debited to the profit and loss account. जो लॉस हो रहा है, प्रूडेंस क्या बोलता है, जो भी लॉस हो रहा है, कंजर्वेटिज्म क्या बोलता है, जो भी लॉस हो रहा है साहब उसे अभी के अभी प्रॉफिट एंड लॉस में रिकॉर्ड करो। तो हमने क्या किया, प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट कर दिया। <coughs> If any amount say forty thousand is receive from the insurer, अब अगर हमें पचास हजार दो सौ का लॉस हुआ लेकिन इंश्योरेंस निकाला हुआ था, चालीस हजार का इंश्योरेंस क्लेम हमें इंश्योरेंस कंपनी से मिल रहा है, तो हम क्या करेंगे, हमारा नेट लॉस कितना होगा, लॉस हुआ था पचास हजार दो सौ का, चालीस हजार रिकवर हो गए, तो हमारा नेट लॉस कितना हुआ, दस हजार दो सौ। Then the debit to the account profit and loss will be दस हजार दो सौ। तो ऐसे केस में हम डेबिट कितना करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस को सिर्फ दस हजार दो सौ करेंगे। कितना करेंगे, दस हजार दो सौ। लेकिन कंसाइनमेंट को तो पूरा पचास हजार दो सौ का करना है। देखो <coughs> पहला केस देखो, जो लॉस हो रहा है तो हम क्या कर रहे हैं, abnormal loss, profit, profit and loss account abnormal loss debit कितना, पचास हजार दो सौ टू कंसाइनमेंट, ठीक है। ये हम नॉर्मल एबनॉर्मल लॉस का एंट्री पास की है। अब मान लो अगर हमारा इंश्योरेंस था, इंश्योरेंस के चालीस हज़ार हमें मिले हैं, तो हमारा नेट लॉस कितना हुआ, profit and loss account debit, हमारा नेट लॉस हुआ है सिर्फ दस हज़ार दो सौ का। लेकिन कंसाइनमेंट में से तो पूरा पचास हज़ार दो सौ चला गया है ना, तो कंसाइनमेंट तो पूरा पचास हज़ार दो सौ से चला जाएगा, ठीक है। फिर बचा हुआ चालीस हज़ार क्या, चालीस हज़ार हमें कैश में मिल गया इंश्योरेंस कंपनी से, तो बैंक अकाउंट डेबिट चालीस हज़ार, बैंक अकाउंट डेबिट चालीस हज़ार, बैंक अकाउंट डेबिट चालीस हज़ार, ठीक है। <coughs> सिंपल है एकदम, ठीक है, ओके। <coughs> नॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल लॉस का डिस्टिंक्शन पढ़ना है आपको, सिंपल है। अब कमीशन तीन तरह के होते हैं, ऑर्डिनरी, डेल क्रेडियर, ओवर राइडिंग। अभी हमने सेशन जब स्टार्ट हुआ था तभी ये देख लिया था, ठीक है। अकाउंट सेल्स क्या होता है हमने ये भी देख लिया था। Accounting in the books of consignee, जैसे कंसाइनर की बुक्स में एंट्री करते हैं उसी तरह कंसाइनी की बुक में करते हैं, लेकिन कंसाइनी की बुक्स में काफ़ी कंपेरेटिवली लेस एंट्रीज होती है as as compare to consignor. Consignee के बुक में काफ़ी कम एंट्रीज पास होती है as compare to consignor. Consignee के बुक में काफ़ी कम एंट्रीज होती है। देखते हैं जब कंसाइनमेंट पे गुड्स आए तो कंसाइनी के बुक में कुछ एंट्री होगी क्या? Consignment account debit to goods sent on consign, consignment account debit to goods sent on consignment. Consignor की बुक में हम ऐसी एंट्री करते हैं, लेकिन कंसाइनी को इससे कुछ लेना देना है क्या? नहीं। कंसाइनी के बुक में कब आएगी एंट्री? जब कंसाइनी सेल करेगा। कंसाइनी को क्या मिलेगा? रोकड़ा मिलेगा। Cash account debit to consignor's personal account, ठीक है। एक्सपेंस इनकर किया तो कंसाइनर को डेबिट करना है ना, कंसाइनर के बिहाफ पे किया है तो consignor account debit to bank. Advance pay किया है कंसाइनर तो consignor to bank. Recording bad debt, bad debt हो रहा है तो बैड डेट टू कस्टमर। अब बैड डेट को राइट ऑफ करना है, अगर डेल क्रेडियर नहीं है, अगर डेल क्रेडियर नहीं है तो कंसाइनर को जाएगा, तो कंसाइनर टू बैड डेट। अगर डेल क्रेडियर है तो हमारा कमीशन कम होगा, तो कमीशन टू बैड डेट, तो commission account debit to bad debt, ठीक है। इलस्ट्रेशन टू आपने देखना है, सिंपल है एकदम। आ, वही है जो पहला था ना, पहला हमने देखा ना, उसी को कंसाइनी के बुक में किया है। तो देखो कंसाइनी ने कंसाइनर को तीस हजार का बिल्स रिसीव बिल दिया था, तो हमारे कंसाइनी के बुक में, अभी हम कौन है कंसाइनी, तो हमारे बुक में क्या आएगा बिल्स पेबल, तो consignor account debit to bills payable तीस हजार। बाद में हमने कुछ खर्चा किया था दो हज़ार आठ सौ का, दो हज़ार पाँच सौ और तीन सौ का, तो कंसाइनर के बिहाफ पे किया था, तो consignor account debit to bank account, ठीक है। जब बिल्स पेबल हमारे मैच्योर्ड हुए थे छह अक्टूबर को, तो क्या पेमेंट किया था, तो bills payable account debit to bank account, ठीक है। हमने सेल किया है पचपन हजार का, तो डेटर्स अकाउंट डेबिट, और किसके बिहाफ पे किया है, एक्स के, तो टू एक्स अकाउंट। अब बैड डेट हो रही है, बैड डेट कैसी है, डेल क्रेडियर है क्या, नहीं है, तो फिर क्या कंसाइनर को जाना चाहिए, consignor account debit to debtors, bad debt account debit to debtors करते, लेकिन हमें यहाँ पे क्या करना है, consignor account debit to debtors. Commission मिल रहा है, X account debit to commission, commission हमारी इनकम है, और फाइनल सेटलमेंट जो भी हो रहा है हमारा सोलह हजार एक सौ जो पहले देखा था हमने वही है यहाँ पे, ठीक है।
ठीक है, एक इलस्ट्रेशन नंबर थ्री देख लेते हैं। Miss Rakhi, Miss Rakhi consigned one thousand radio sets costing nine hundred to Miss Geeta. ठीक है, तो राखी, राखी कौन हो गई? कंसाइनर। गीता कौन हो गई? Consignee. Her agent on first July 2016. Miss Rakhi incurred the following expenditure सात छः सौ पचास, तीन दो सौ पचास। Miss Geeta receive the delivery of nine fifty sets. भेजे कितने थे? हजार, मिले कितने? सिर्फ नौ सौ पचास। एंड अकाउंट सेल डेटेड तीस नवंबर शोड दैट सात सौ पचास वर सोल्ड। जो नौ सौ पचास मिले उसमें से भी सात सौ पचास सेल हो गए। कितने के लिए? नौ लाख रुपयों में। एंड मिस गीता इनकर्ड दस हज़ार पाँच सौ फॉर कैरिएज। गीता कंसाइनी ने दस हज़ार पाँच सौ का खर्चा बेयर किया है। Miss Geeta was entitled to commission of six percent on sales effected by her. She incurred expenses amounting to दो हज़ार पाँच सौ for repairing the damage radio set. ये क्या है? सेलिंग एक्सपेंसेस है, है ना? पहले ही क्वेश्चन पे, पेपर पे ही लिख देना, ये क्या है? सेलिंग एक्सपेंसेस है। ठीक है। Miss Rakhi lodged a claim with the insurance company which was admitted at पैंतीस हजार। देखो जो पचास रेडियो का नुकसान हुआ है, हमने ट्रांजिट का इंश्योरेंस किया था, वो इंश्योरेंस कंपनी से हमें पैसा मिल गया है पैंतीस हजार। Show the consignment account and Miss Geeta account in the books of Miss Rakhi. मतलब कंसाइनर के बुक्स में हमको कंसाइनमेंट अकाउंट और कंसाइनी अकाउंट बताना है। कंसाइनर के बुक में हमें कंसाइनमेंट अकाउंट और कंसाइनी अकाउंट, ये दो अकाउंट बनाने के बताने हैं। ठीक है, तो बता देंगे। देखो हमारा लॉस, एबनॉर्मल लॉस कितना हुआ है? पचास रेडियो का हुआ है। तो पहले वो एबनॉर्मल लॉस का वैल्यूएशन देख लेते हैं। कितने? पचास रेडियो का एबनॉर्मल लॉस हुआ। एक रेडियो कितने का था? नौ सौ रुपये का, तो पैंतालीस हजार। ठीक है, कितना? पैंतालीस हजार। उसके बाद में देखो हमारे जो कंसाइनर है, कंसाइनर ने कितना खर्चा किया है? सात हजार छः सौ पचास, सात हजार छः सौ पचास प्लस तीन हजार दो सौ पचास मतलब दस हजार नौ सौ का खर्चा किया है। दस हजार नौ सौ का खर्चा किया है। <coughs> है ना। तो 10,900 का खर्चा कितने हज़ार यूनिट्स के लिए था, हमारा लॉस कितना हुआ है सिर्फ 50 यूनिट, तो 50 यूनिट का आएगा इतना। तो हमारा एबनॉर्मल लॉस कितना हो गया पैंतालीस पाँच सौ पैंतालीस। समझ में आया क्या? 50 यूनिट 900 के भाव से नुकसान हो गया। और जो फ्रेट और इंश्योरेंस था उसमें भी प्रपोर्शनेट खर्चा जाना चाहिए, तो ये आ गया। तो हमारा टोटल एबनॉर्मल लॉस हो गया इतना। लेकिन हमें इंश्योरेंस कंपनी से कुछ पैसा मिला है 35,000, तो हमारा नेट एबनॉर्मल लॉस कितना हो गया 10,545। नेट एबनॉर्मल लॉस कितना हो गया 10,545। ठीक है, जब हम कंसाइनमेंट पे भेजे थे तो consignment account debit to goods sent on consignment 9 lakh है, सिंपल। बाद में हमने कुछ खर्चा किया है कैश में, फ्रेट और इंश्योरेंस, वो भी कंसाइनमेंट को डेबिट कर देंगे, खर्चा है इसलिए। इसके बाद में हमारी जो कंसाइनी है उसने जो खर्चा किया है वो भी हमारे बिहाफ पे, तो वो भी कंसाइनमेंट को डेबिट होना चाहिए। कैरिएज रिपेयर्स ये भी डेबिट कर दिया हमने, ठीक है। इसके बाद में उसने सेल्स कितना किया है, 9 लाख का सेल्स किया है, तो 9 लाख का सेल्स कवर हो गया। हमें जब एबनॉर्मल लॉस हुआ तो एबनॉर्मल लॉस का हमने क्या किया, profit and loss account debit, profit and loss account debit, ठीक है। एबनॉर्मल लॉस की अमाउंट से होना चाहिए था। एबनॉर्मल लॉस कितना था हमारा 45,545, लेकिन हमें 35,000 तो मिल गए, तो हमारा नेट लॉस कितना हुआ 10,545। और बैंक में कितना पैसा आया क्लेम का 35,000, 35,000 डेबिट टू कंसाइनमेंट अकाउंट कितना 10, हाँ तो to, to consignment account total कितना हुआ ये पैंतालीस हज़ार पाँच सौ पैंतालीस, टोटल हुआ है 45,545, ठीक है। तो ये आ गया कंसाइनमेंट को 35,000 और 10,545, ठीक है। अब हमें देखना है कि हमारी क्लोजिंग इन्वेंट्री कितनी बची है। 1000 भेजे थे, 50 लॉस हुआ, 750 सेल किया, मतलब 200 यूनिट्स हमारे बचे हैं। तो 200 यूनिट्स का हमें करना है वैल्यूएशन, 200 यूनिट्स का वैल्यूएशन करना है। तो सीधी सी बात है 200 इंटू नौ सौ, एक लाख अस्सी हज़ार। बाद में जो कंसाइनर ने नॉन सेलिंग एक्सपेंस किए 10,900, कितने यूनिट्स के ये 1000 यूनिट्स के, हमारे पास बचे कितने हैं 200, तो ये आ गया 2180। बाद में कंसाइनी ने जो नॉन सेलिंग एक्सपेंसेस किए 10,500, वो भी ऐड कर देंगे, तो हमारा क्लोजिंग इन्वेंट्री का वैल्यू आ जाएगा 1,84,391।
ठीक है, आ गया। बाद में कंसाइनी का कमीशन कितना बन रहा है, कंसाइनी को कमीशन कितना छः परसेंट के हिसाब से देना है हमको, तो कितना बेचा है उसने नौ लाख, नौ लाख का छः परसेंट कितना आएगा पा फिफ्टी फोर थाउजेंड, तो वो भी ऐड कर दो। फिर बाद में अकाउंट को क्लोज करो, क्रेडिट बैलेंस आ रहा है मतलब प्रॉफिट एंड लॉस है, प्रॉफिट है तो profit consignment account debit to profit and loss account. ठीक है, सिंपल था। देखो आपको अगर बेसिक जर्नल एंट्रीज समझ में आ गई है ना तो ये टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी सिंपल है। स्टूडेंट्स लोगों में बेफिजुल में इसका फोबिया है, लॉजिकली समझना है, लॉजिकली अगर आप देखते हो इसे सॉल्व करते हो तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं जाएगी। ठीक है, एक, अम, <coughs> ये लास्ट इलस्ट्रेशन देख लेते हैं, इसमें वर्किंग्स ज़्यादा है। देखो जो हमारी नॉर्मल क्लास होती है उसमें हम ऐसा आंसर पे हाईलाइट नहीं करते, उसमें हम प्रॉपर वे में पूरे सोल्यूशन लिख के निकालते हैं, लेकिन ये रिवीजन है, एकदम मैराथन है, वन डे बिफोर, uh, एग्जाम भी आपका ये लेक्चर्स देख के हो जाना चाहिए, तो इसलिए हम वैरायटी कवर कर रहे हैं हाईलाइट कर करके। और ये जम रहा है ना, एग्जाम को एक ही महीना बचा है, अभी भी नहीं आता है तो बाबा जी का तुल्लू डूब के मर जाओ। ठीक है, अजय ने विजय को गुड्स कंसाइन किए 125% ऑफ कॉस्ट, मतलब अगर कॉस्ट 100 रुपया है तो इन कंसाइनमेंट की वैल्यू है 125, मतलब 25 रुपये का क्या है उसमें प्रॉफिट इन्वॉल्व है। Vijay is entitled to a commission of 10% on sales at invoice price and 25% of any excess realized over invoice price. मतलब 10% क्या है उसका नॉर्मल कमीशन है, जैसे कि अगर 1 लाख के गुड्स भेजे हैं और 1 लाख में उसने बेच दिया तो इस पे 10% मिलेगा। मान लो उसने 1,10,000 पे बेचा है, ऊपर के जो 10,000 है, ऊपर के 10,000 पे उसे क्या मिलेगा, ओवर राइडिंग कमीशन 25% से। The expenses on freight and insurance incurred by Ajay were 10,000. The account sales received by Ajay shows that the Vijay has effected sales, uh, amounting to 1 lakh in respect of 75% of the consignment. हमने जितना भेजा था उसका 75% उसने अभी सेल किया है, मतलब 25% बचा है। देखेंगे और क्या बताता है। और उसके एक्सपेंसेस हुए 8,000, 8,000 का कंसाइनी ने एक्सपेंस किया है। 10% डिस्ट्रॉय हो गया था फायर के वजह से, मतलब हमने 100 भेजा, 100 में से 75 उसने सेल किया, 10% डिस्ट्रॉय हुआ, मतलब 15% क्या होगा हमारा क्लोजिंग स्टॉक, 15% हमारा क्लोजिंग स्टॉक आना चाहिए। 100 भेजा, 75 सेल किया, 10% डिस्ट्रॉय हुआ, 15% हमारा क्लोजिंग स्टॉक आना चाहिए। अ, 12,000 का बारह हज़ार का हमें इंश्योरेंस मिल गया claim. Vijay remitted the balance in favour of Ajay, ठीक है, और ब-, जो भी बचा है वो विजय ने पे कर दिया। कंसाइनमेंट अकाउंट बनाना है और विजय अकाउंट बनाना है, तो कंसाइनमेंट अकाउंट और विजय का अकाउंट आप इजीली बना लोगे। हम देखते हैं वर्किंग नोट्स, ठीक है, हम वैल्यूएशन पे ज़्यादा जोर देंगे अभी। Calculation of value of goods sent on consignment, consignment पे हमने कितने के गुड्स भेजे वो तो कैलकुलेट कर लो पहले। मान लो एबनॉर्मल लॉस कितना बता रहा है वो, हमको यहाँ कहीं बताया है क्या कि कितने के गुड्स भेजे हमने, क्या भेजे? नहीं, हमें तो क्वेश्चन में देखो एबनॉर्मल लॉस बता रहा है वो दस परसेंट की वैल्यू बता रहा है बारह हज़ार पाँच सौ, ten percent of consignment goods value of बारह हज़ार पाँच सौ, मतलब अगर दस परसेंट की कीमत बारह हज़ार पाँच सौ है, दस परसेंट की कीमत बारह हज़ार पाँच सौ है, तो हंड्रेड परसेंट की कितनी, तो हंड्रेड परसेंट की कितनी आएगी, हंड्रेड परसेंट की आ जाएगी एक लाख पच्चीस हज़ार। कितनी आएगी, एक लाख पच्चीस हज़ार। अब ये जो एक लाख पच्चीस हज़ार है, one twenty five percent of cost है, तो मतलब कॉस्ट में इसमें प्रॉफिट कितना जोड़ा हुआ है, इसमें प्रॉफिट जोड़ा हुआ है पच्चीस हज़ार, ठीक है। अगर वन ट्वेंटी फाइव का कंसाइनमेंट है तो हंड्रेड है वो है उसका कॉस्ट। अब एक लाख पच्चीस हज़ार का कंसाइनमेंट है तो एक लाख कॉस्ट होंगी, तो मतलब इसमें प्रॉफिट कितना जोड़ा है, पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट जोड़ रखा है, ये पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट जोड़ रखा है इसमें, ठीक है। ये हो गया हमारा कंसाइनमेंट अकाउंट कितने से हमारा डेबिट होना चाहिए वो देखने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, calculation of abnormal loss. Abnormal loss कितना हुआ है, टेन परसेंट, मतलब बारह हज़ार पाँच सौ का हमारा एबनॉर्मल लॉस हुआ था। लेकिन इसमें तो हमारा प्रॉफिट भी है, प्रॉफिट तो लॉस हुआ नहीं है ना, वो मतलब इन्फ्लेटेड वैल्यू है, तो इसको कॉस्ट वैल्यू पे लाएँगे। बारह हज़ार पाँच सौ को कॉस्ट वैल्यू पे लाए तो दस हज़ार हो गया, कितना हो गया, दस हज़ार। अब जो अजय है, कंसाइनर है, कंसाइनर ने कुछ खर्चा किया था कितना, दस हज़ार, दस हज़ार किया था हंड्रेड परसेंट के लिए, लॉस कितना हुआ है टेन परसेंट का, तो ये भी तो इसमें आना चाहिए टेन परसेंट ऑफ दस हज़ार, तो हमारा एबनॉर्मल लॉस हो गया है ग्यारह हज़ार का, एबनॉर्मल लॉस हुआ है ग्यारह हज़ार का। अब क्लोजिंग इन्वेंट्री अगर हमको वैल्यू करनी है, क्लोजिंग इन्वेंट्री कितनी है, पंद्रह परसेंट, हमने भेजा कितने पे, एक लाख पच्चीस हज़ार पे भेजा है, दस हज़ार का हमारा कॉस्ट लगा है, तो एक लाख पैंतीस हज़ार हमारा टोटल कॉस्ट आ गया, टोटल वैल्यू आ गई। अब इसका पंद्रह परसेंट हमारा क्लोजिंग वैल्यू है, तो पंद्रह परसेंट ऑफ एक लाख पैंतालीस हज़ार मतलब बीस हज़ार दो सौ पचास हमारा क्लोजिंग वैल्यू है। लेकिन ये जो एक लाख पच्चीस हज़ार है इसमें तो हमारा प्रॉफिट भी इंक्लूडेड है ना पच्चीस हज़ार का, तो इसका मतलब ये जो बीस हज़ार दो सौ पच्चीस है इसमें भी हमारा प्रॉफिट इंक्लूडेड है, तो वो प्रॉफिट को रिवर्स कर देंगे, प्रॉफिट को जो लोडिंग है उस लोडिंग को हम अनलोड कर देंगे, तो पच्चीस हज़ार into fifteen divide by hundred, जो पच्चीस हज़ार है, देखो जो हमने एक लाख पच्चीस हज़ार में बेचा है तो उस तो उसकी कॉस्ट कितनी थी? एक लाख। मतलब एक लाख पच्चीस हज़ार में बेचा है तो पच्चीस हज़ार का उसमें लोडिंग था। पच्चीस हज़ार का लोडिंग कितने के लिए था? हंड्रेड परसेंट पे पच्चीस हज़ार का लोडिंग है। अभी हमारा क्लोजिंग इन्वेंटरी कितना है? पंद्रह परसेंट। तो पंद्रह परसेंट पे कितना लोडिंग? क्रॉस मल्टीप्लिकेशन पच्चीस हज़ार इंटू पंद्रह डिवाइड बाय हंड्रेड, सिंपल एकदम। हंड्रेड परसेंट मतलब जितना हमने स्टॉक भेजा था उस पर पच्चीस हज़ार का लोडिंग था। अब पंद्रह परसेंट स्टॉक बचा है तो उस पर कितना लोडिंग है? तो उस पर तीन हज़ार सात सौ पचास का लोडिंग है। अब कमीशन कैलकुलेट करना है, बहुत सिंपल है। कितना गुड्स भेजा है उसने? पचहत्तर हज़ार, सेवेंटी फाइव परसेंट। एक लाख पच्चीस हज़ार का हमने गुड्स इनवॉइस किया था, उसका सेवेंटी फाइव परसेंट मतलब इतना उसने सेल किया है। कितने में सेल किया है? एक लाख में सेल किया है, मतलब ओवर एंड अबव कितना सेल किया है? छः हज़ार दो सौ पच्चीस। तो एक लाख में सेल किया है, एक लाख हमने इनवॉइस कितने पे किया था? तिरानवे हज़ार सात सौ पचास, ninety three thousand seven fifty. Over and above कितना है? Six to five zero. तो इस पे क्या मिलना है? इस पे तो टेन परसेंट मिल रहा है, और इस पे क्या मिलना है? इस पे ट्वेंटी फाइव परसेंट मिलना है। दोनों को प्लस कर लिया तो हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, बस ये वर्किंग नोट से इंपॉर्टेंट थी। अगर ये जम जाता है आपको तो ये कंसाइनमेंट के मार्क्स आपके हाथ के हैं। तो इसी के साथ साथ हमारा कंसाइनमेंट भी ख़त्म हुआ। आपको ये टॉपिक की विशेष तौर पे अच्छी प्रैक्टिस करना है, क्योंकि ये टॉपिक कंपलसरीली हर अटेम्प्ट में, पिछले चार अटेम्प्ट से तो मैं देख रहा हूँ कि दस दस मार्क्स के लिए आ रहा है। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, काफ़ी अच्छे से आपको इसको पढ़ना है। ओके, तो दो मिनट का ब्रेक लो, लंबी सांस लो, जाने दो, आराम करो थोड़ा, रिलैक्स।